ओम नमाशिवाय पॉश्मा सुक्लपक्ष शुक्रवार द्वादसी तिथी साम साथ बज़े तक लगी रहेगी चंद्रमा आज भी रोहडी नक्षत्र में दिन में एक बज़े तक चलते रहेंगे तद पस्चाथ मृक्षिरा नक्षत्र में प्रिवेस कर जाएंगे जिसके नक चत्रस्वामी मंगल देव हैं आज के जन में जातक सुंदर, बुद्धिमान, धन और एश्वर से युक्त, विचार सील, प्रतिभाशाली, अस्वरान सक्ती वाले, दूसरे की बात समझने में कुशल, तर्क देने में निपूर, शेयर, लाटरी, इत्यादी में रूची उन्नती गामी और बेवार कुसल होते हैं, यदि सहयोगी लगन रहा, दसा ठीक रही, शुक्र और मंगल की इस्तिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे, चंद्रमा आज रात में साड़े ग्यारह वजे तक ब्रिश रासी में ही चलते रहेंगे, तक पस्चात मिथुन र प्रिश रासी में प्रवेस कर जाएंगे, और अगले धाय दिनों तक मिथुन रासी में ही चलते रहेंगे, आज के पूरे कारेकाल में, ब्रिश रासी का प्रभाव प्रतिवजात्कों पर का cloudy मही जिससे नेत्रित करने की छमता बढ़ेगी, किसी बात को प्र्भावी धंक स पेस्ट करने की कला का विकास होगा रुके हुए सरकारी कामकाज पूरे होंगे और प्रसासनिक सहयोग कायम रहेगा रचनात्मक्रियासीलता आत्मश्वास को बढ़ाने वाली होगी और कारेचिक में सफल रहेंगे हलाकि विचारों के दिरोधाबास का दोर चलता रहेगा और मानसिक संतुष्टी में कमी मौसूस होगी मगर मौसम से संबंधित जटिलताएं प्रभावित कर सकती हैं आज रोही नक्षत दिन में एक बज़े तक कायम रहेगा इस दोरान किसी को धन या कर्ज नहीं देना चाहिए अन्यथा धन वापसी में अर्चने संभावित हैं आज का राहुकार प्राता साड़े दस बजे से बारह बजे तक लगा रहेगा इस दोरान कोई नए काम की शुरूबात नहीं करनी चाहिए मेश राशे के जात्कों के प्रयासों को बल मिलेगा कोशिस काम्याब होगी आर्थिक इस्तिकीम में सहयोग और रचनात्मक्रियासिलता बनी रहेगी बौधिक शम्ता का विकास होगा और मित्रों का सहयोग बना रहेगा प्रबल आत्मिश्वास ब्याज़ाई की योजिनाओं को सफल बनाने में मदद करेंगे साजेदारी और नई कार योजिनाओं के लिए आज का दिन अनकूल है सारेविक और मानसी कुर्जा बनी रहेगी संतान संबन्धी मामलों में आत्मिश्वास बढ़ेगा मगर मा के स्वास की चिंता लगी रहेगी प्रिद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा और वयवाहिक प्रयास सफल रहेगे संतान संबन्धी जिम्यदारियां पूरी होगी संतान संबन्धी जिम्यदारियां पूरी होगी विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा पारिवारिक प्रयना लाफ दिलाने वाली होगी और वयवाहिक प्रयास खलिभूत होगी मिथुन राशिके जात्मों के बौदिक छम्ता में सुधार होगा प्रतियोगी भावना दिक्सित होगी और रचनात्मक रिया शिल्ता बनी रहेगी दिन्चरिया सकारात्मक पुर्या से भरपूर रहेगी घर ग्रियस्ती संतान और स्वजनों पर निव्यस की स्थिती भी बनती है मगर स्वास संबंदी सावधानिया रखनी चाहिए हलाकि ब्यावसाइक प्रयना जारी रहेगी कारियोजनाओं की निरंतरता बनी रहेगी साजेदारी के प्रस्ताव लावदायक रहेंगे आथिक लावमन मुताविक मिलता रहेगा और सिक्षा प्रत्योगता में सफलता संभावित है प्रयास जारी रखें खर्चों को नियंतित रखें और वहन सावधानी से चलाएं करक राज के जात्कों के लिए हर काम करने के प्रति उत्साह बना रहेगा कारेचेद के बिस्तार की प्रव्रित्ती बढ़ेगी अतिरिक्त कारेभार और सरकारी विभाक में सहयोग मिलता रहेगा और नई कारी योजनाओं में भागीदारी सुनिशित होगी नीजी निवेश की योजनाओं में उठाया गया कदम सही रहेगा मगर संतान समंदित मामलों में मानसिक दवाव महसूस होगा और समंदित मामलों में यात्रा या प्रवास्ती सित्ती बनती है विद्यातियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, परिष्टम में सहयोग मिलेगा और सफलता संभावित है, अपने खर्चों को नियंतित रखें और वाहन चलाने में सावधानी अपेच्छित है शिंगराज के जात्रों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, कारेच्छित के प्रति नीरंतर विकास और लाव का संकेत मिलता है, नई कारियोजनाओं में सहयोग और उसके प्रति होने वाले प्रयासों में अधिकारियों की प्रिणाब और सासन सत्ता का सहयोग भी सामिल सरकारी कामकाज पूरे होंगे या अठिक लाव किस्ति अच्छी रहेगी, नीजी निवेश सफल रहेगा और द्रिहोपयोगी वस्तों बिध्धी होगी वयवाइक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा, न्यायालय यावाद विवाद संबंधी मामले आज के लिए नुकूल रहेंगे विध्याथियों के लिए आज का दिन महनत वाला होगा, पूरे उत्साह से प्रयास जारी रखे सफल रहेंगे कन्या राष्ष के जात्कों के लिए कारचित में चलिया रही रुकावटों में कमी आएगी और आत्मी स्वास में विध्धी होगी कारचित में सहयोग मिलेगा और उन्नकी के मार्ट परसस्त होगे नई ब्यावसाई की योजनाओं में रचनात्म प्रवदिती बनी रहेगी और आथिक लाहमन मुताविक बना रहेगा लेकिन स्वास संबंदी जटिलताओं पर भ्यान रखना चाहिए साजेदारी के काम आज के लिए लावदायत रहेंगे और ब्यावसाई की यात्रा के योग बनते हैं मकर कुछ कामों में मन का अंतरदंद मिर्णे लेने की चमता को प्रभावित कर सकता है विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा अध्येन अध्यापन में प्रयास जारी रखे तुला राशी वाले जात्मों के लिए हर छेत में सफलता का संकेत मिलता है चंद्रमा का मंगल के नक्षत में दोपहर बाद स्वास सम्मंधी जटिलताओं का संकेत देता है सावधानी अपेक्षित हैं हलाकि कारेच्छत में सहयोग जारी रहेगा और विकास की गति बनेगी रुके हुए काम संपन होंगे साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा आठिक लाव मन मुताबिक बना रहेगा मगर माता के स्वास्त की चिंता बढ़ सकती है विद्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा होगा शिक्षा प्रद्योगता में सफलता मिलेगी और परिश्ण सार्थत होंगे नीजी रिष्टे और प्रगाड होंगे और आपके चारो तरह फ्रेम और सभादपूर माहौल बना रहेगा ब्रिश्चिक राजिके जात्मों के लिए चंद्रमा का मंगल के नच्छत में बैठना सकारात्मा प्रभाव में माना जाएगा और स्वाज संबंधी जटिलताओं में कमी आएगी मगरवाणी की सम्मेता आवस्यक होगी साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा और सरकारी कामकाज पूरे होंगे विभागी कर्मचारियों का सहयोग बना रहेगा और जो शीला अंदायच सफल बनाएगा आए संबंधी मामलों में सुधार होगा और यात्रा का योग बनता है पारिवारिक दायत की पूर्ती होगी और वयवाही प्रस्ताव अनुकूल रहेंगे विध्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा है अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा वगर वह हम सावधानी से चलाएं धनुराशिवाले जात्मों को उस पास संबंदी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए कारियोजनाओं में आ रही रुकावतें खत्म होंगी और कारे के प्रती सहयोगात्मक रवय्या कायम रहेगा सरकारी सहयोग और मन मुताविक काम के होने का संकेत मिलता है हलाकि आज का दिन ऐसा है कि बहुत जिनों से सोचे हुए कारे के लिए अपने आप कहीं से प्रस्ताव आ सकता है नई कारियोजनाओं में सहयोग और सकारादमक रेनान मिलती रहेगी साजेदारी के प्रस्ताव लाबदायक रहेंगे आर्थिक स्तिती में सुधार होगा और वायवाहिक प्रस्तावों के लिए आज का दिन अन्कुल रहेगा मगर वहां सालदानी से चलाएं मकर राशी के जात्मों के लिए अत्मिश्वास में बेद्धी होगी और नई उर्जा का एकसास होगा पहले की चलिया रही दिकतों में सुधार होगा प्रत्योगी भावना बिक्सित होगी और कारेच्छत में उन्नती का माज परशस्ट होगा यदि आप अपने आंतरी कुर्जा को सकारात्मत रूप से निवेश करेंगे तो कारेच्छत में आपकी दक्सता बढ़ी रहेगी और सम्मान के पात्य बनेंगे आर्थिक लाग सामान रहेगा और संतान संबंधी सुख समाचार मिल सकता है विद्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा होगा शिच्छा प्रत्योगता में सफलता मिलेगी और प्रयाद सार्थक होंगे कुम बरास के जातक पारिवारिक सुख संतुष्टी और सुकून महसूस करेंगे माता के स्वास में सुधार मगर नीजी निवेश के प्रस्ताल सफल होंगे मानसिक इस्थित्ता के साथ सरकारी कामकाज पूरे होंगे भूमी और वाहन लेने का योग भी जारी है नई कार्योजनाव में सहयोग मिलेगा और उन्नती के मार्थ प्रशष्ट होंगे आर्थिक लाव भाग्यवस अच्छा होगा मगर सावधानी या प्रशष्ट है वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा विध्यात्यों को मेहनत करनी पड़ेगी सफलता संभावित है वीरोधी परास्त रहेंगे और न्यायालाय यावाद विवार संभन्ध ही मामले अन्कूल रहेंगे मीन राशी के जात्मों के लिए रचनात्मक प्रयासों में सुधार होगा मगर कारिच्छत के विस्तार में मानसिक स्थिर्था कायम रहेंगी हलाकि विरोध का सामना भी करना पड़ सकता है उच्छ अधिकारियों का सहयोग और पारिवारिक प्रयान लावदायक सिद्ध होगी नई कारियोजनाओं में किये प्रयास साथक होंगे और साज्यदारी के काम लावदायक रहेंगे मगर स्वास संबंधि चटिल काम पर भी से स्थियान दखना चाहिए और विद्यात्यों के लिए आज का देन मेहनत वाला होगा निरंतर अभ्यास जारी रखें वैवाहित मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल भाहिदार आज के लिए वस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाश्यू आए